एक अच्छा stockbroker कैसे पिक किया जाए, स्पेसिफिकली अगर शेयर बाजार में आप लोग एंटर कर रहे हैं या ऑलरेडी शेयर मार्केट में हैं, तो उसके ऊपर मैं आज आपको सात ऐसे पॉइंटर्स बताऊंगा जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प आउट करेंगे टू डिसाइड कि कौन सा ब्रोकर आप लोगों को प्रेफर करना चाहिए। मैं यहां पर कोई पर्टिकुलर ब्रोकर का एडवर्टीजमेंट नहीं करने वाला हूं, so don't worry. At the end आपके पास कुछ क्विक पॉइंटर्स आ जाएंगे जिसके बेसिस पे आप लोग डिसाइड कर सकते हैं कि किस पे आपको जाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहली चीज, जब भी आप कोई ब्रोकर डिसाइड करने जाते हो तो वहां पर आपको देखना है उस ब्रोकर की फाइनेंशियल स्टेबिलिटी कैसी है। आपको समझना पड़ेगा कि अगर उस ब्रोकर की एक एडिक्वेट नेटवर्थ नहीं है, अगर उसके फाइनेंशियल्स सही नहीं है, अगर वो बहुत ज्यादा कर्जे में है या फिर वो बहुत ऐसे माल प्रैक्टिसेस कर रहे हैं जिनके कारण उनके बुक्स काफी ज्यादा क्रुकेड हैं, तो इस तरह के ब्रोकर्स को आपको अवॉइड करना चाहिए। यूजुअली आपको समझना पड़ेगा कि जो रिलेटिवली न्यू ब्रोकर्स आते हैं वहां पर ये थोड़ा बहुत होने की संभावनाएं होती हैं। रीजन ये रहता है क्योंकि ये ऑलरेडी काफी कॉम्पिटिटिव मार्केट है और इस कॉम्पिटिटिव मार्केट में स्टैंड करने के लिए कभी-कभी उन्नीस बीस ये लोग कर लेते हैं। तो ये होता है अपना पहला एरिया जिसको आपको सबसे ज्यादा ध्यान रखना चाहिए। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है as a trader, as an investor, जो आपको ध्यान देना चाहिए वो होता है कि क्या आपका ब्रोकर आपको high quality customer support provide कर रहा है कि नहीं। अब हाई क्वालिटी काफी रिलेटेबल, अ, चीज होती है आज के जमाने में, क्योंकि आपको समझना है कि अगर मान लीजिए आप अपने ब्रोकर के कस्टमर केयर को कॉल करते हैं, समय पे वो अगर रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, बहुत लंबी क्यू है जिसके कारण आपका जो प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व भी नहीं हो पा रहा है, या फिर वो आपको सेटिस्फैक्टरी आंसर्स दे ही नहीं पा रहे रिपीट रिक्वेस्ट के बाद भी, तो आपको थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा। Customer is the king in today's era. आपको समझना पड़ेगा अगर कस्टमर सेटिस्फाइड नहीं है तो वो ब्रोकर लॉन्ग रन में नहीं चलेगा, और लॉन्ग रन में अगर वो ब्रोकर नहीं चलेगा तो that will be a disadvantage अगर आप उस ब्रोकिंग अकाउंट में अपना अकाउंट खोलते हैं। कमेंट्स में आप जरूर बताइए क्या आपके साथ कभी ऐसा कोई सिचुएशन फेस हुआ है जहां पर कि आप ब्रोकर को बार-बार अप्रोच करने की कोशिश कर रहे हैं कि यार मेरी ये प्रॉब्लम है, लेकिन वो रिजॉल्व ही नहीं कर रहे हैं, या फिर वो आप पे ध्यान ही नहीं दे रहे। ये आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। नेक्स्ट आपको देखना चाहिए कि क्या एक क्लीन ट्रैक रिकॉर्ड है कि नहीं है। देखिए एथिकल प्रैक्टिसेस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है फाइनेंशियल वर्ल्ड में, स्पेसिफिकली ब्रोकिंग वर्ल्ड में। तो आपको चेक करना पड़ेगा क्या ट्रैक रिकॉर्ड उसका सही है कि नहीं, क्या ट्रांसपेरेंसी मेंटेन की जा रही है, क्या आपको समय समय पर कॉन्ट्रैक्ट नोट्स भेजे जा रहे हैं। इस मामले में अपस्टॉक्स और धन डिसेंटली प्लेस्ड है। मैं, जैसे आप सबको पता है, मैं उनके साथ काफी वर्क करता हूं। अगर आप उनमें अकाउंट खोलना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, और जो भी वहां पर अकाउंट खोलते हैं उनको एक फ्री बेसिक सेशन का भी एक्सेस मिलता है। Next, quality of the platform, ये आपको देखना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। देखिए क्या होता है कि एज अ ब्रोकर अगर आप उस पर ट्रेड करने जाते हैं तो आपका एक इंटेंट ये रहता है कि आप एक लॉन्ग ड्यूरेशन तक उस ब्रोकर के साथ जुड़े रहें। ब्रोकरेज फर्म में कोई भी अकाउंट इसलिए नहीं खोलता कि यार आज मैंने इधर अकाउंट खोला है, फिर उसके बाद दो महीने बाद कहीं और खोलूंगा, छह महीने बाद। It is not like you know use and throw वाले सिस्टम नहीं रहती है। तो आप उस प्लेटफॉर्म पे तभी टिके रहोगे जब वो इजी टू नेविगेट होगा, उसका यूजर इंटरफेस अच्छा होगा, तब जाके आप वहां पर टिके रहोगे। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जिस भी ब्रोकर को लो, see everyone can not give you the best of the best user interface, but at least जो जो चीजें आपको चाहिए, जैसे अगर पर्सनली मेरे बारे में पूछो तो मुझे क्या चाहिए, मेरे को चाहिए कि भाई ओआई की एनालिसिस वहां पर मैं आराम से कर सकूं, ऑप्शन चेन मेरे को आराम से दिख जाए, दैट इज नंबर वन। दूसरी चीज मैं देखने की कोशिश करता हूं कि यार मैं क्लिक करूं तो इंस्टेंटली मुझे वहां पर चार्ट दिखना चाहिए और उसमें प्री फिल्ड जो मेरे इंडिकेटर है जैसे वीवैप हो गया, आरएसआई हो गया, वो वहां पर दिखना चाहिए, वॉल्यूम्स में वहां पर परेशानी नहीं होनी चाहिए। ये सारी चीजें अगर मेरे को दिखती है तो मेरे लिए सही है। उसी तरीके से आपकी नीड्स और डिमांड्स अलग होंगी, तो you have to make sure कि वो क्वालिटी को वो मैच कर रहा है जो आपको चाहिए। एंड बाय द वे अगर इस तरह के क्वालिटी वीडियोस और चाहिए तो लाइक करना ना भूलें। नेक्स्ट आपको समझना पड़ेगा रिलायबिलिटी बहुत ज्यादा जरूरी है कि आज के समय पे जब एक ट्रेडर या इन्वेस्टर आता है तो वो कोशिश करता है कि यार उसको ना मल्टीपल एंगल से उसी ब्रोकर के साथ एनालाइज करना है। कोई एप्लीकेशन का यूज करना चाहता है, फॉर एग्जांपल मैं ऐप का बड़ा एक्सटेंसिव यूज करता हूं बिकॉज मैं मोस्टली ट्रैवल करता रहता हूं, तो वो ऐप हैंडी होना चाहिए, फ्रेंडली होना चाहिए ताकि ईज हो मेरे अंदर एग्जीक्यूट करने के लिए। अगर ऐप फ्रेंडली नहीं है तो कहीं ना कहीं मैं अवॉइड करूंगा। डाउनलोडेबल सॉफ्टवेयर अगर हो तो और भी बेटर है, बिकॉज अगर हम लैपटॉप लेके जा रहे हैं, डेस्कटॉप पे ट्रेड कर रहे हैं, तो बहुत सारे एक्टिव ट्रेडर्स कोशिश करते हैं कि उनको डाउनलोडेबल सॉफ्टवेयर मिल जाए। साथ में अगर मास एग्जीक्यूशन करने, देखिए एक पॉइंट पे आके आपका स्केल इंक्रीज हो जाता है, यू वांट कि आपके स्प्लिट ऑर्डर्स जल्दी हो जाए, आइसबर्ग ऑर्डर्स हो जाए, इस तरह की चीजें हो जाए। तो ये सारी चीजें अगर आप देखते हो तो रिलायबिलिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। नेक्स्ट, इन्वेस्टर सेफ्टी। आपको ये जरूर देखना है कि आज के समय पे अगर आप कोई ब्रोकर लेते हैं तो आपको क्या आपका broker sufficient research tools provide कर रहा है कि नहीं। ऐसा तो नहीं है कि इंपॉर्टेंट इवेंट डेज के दिन उसमें बहुत बड़ा लैग आ जाता है। बहुत बार मैंने ऐसा सुना है कि काफी सारे ब्रोकर्स में ऐसा होता है कि आप जस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट डे जहां पर वॉलेटिलिटी बहुत होती है, आप एग्जिस्टिंग पोजीशन लेके जाते हो, उस दिन वो हैंग हो जाता है। ऐसे में नुकसान आपका होता है, आपकी गलती है नहीं टेक्निकली देखी जाए, आपके ब्रोकर के कारण आपका, लेकिन एक बहुत भारी नुकसान हो जाता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि ब्रोकर अचानक से दो तीन घंटे के लिए बंद हो जाए। और अगर ये बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट होती है, एक आध बार समझ में आता है टेक्निकल इश्यूज हो सकती है, टेक्नोलॉजी की दुनिया है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन बार बार ये चीज होती है तो that is a very big red flag. And talking about the red flag, final point यही है कि अगर आपको रेड फ्लैग्स कुछ दिखते हैं, किस प्रकार के रेड फ्लैग, अगर आपका ब्रोकर बार बार आपको सजेस्ट करता है पेनी stocks, आप समझ लीजिए पंप एंड डंप में वो चले गए हैं, वो किसी तरह और तरीके से पैसे कमा रहे हैं और आप उनके बकरे बनने वाले हो जो हलाल होगा। नेक्स्ट आपको समझना पड़ेगा कि अगर आपको दिन भर में बहुत सारे आइडियाज भेज रहे हैं, काफी सारे ब्रोकर्स होते हैं जो आपको मल्टीपल आइडियाज भेजेंगे, इसमें इन्वेस्ट करो, ये शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट, ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, ये फ्री में देंगे, that definitely is a red signal for a lot of people. Pay out अगर आप वहां पर मारते हो और वो स्टक हो जाता है, that is again a red flag. तो अगर ये सात pointers, financial stability, high quality customer support है कि नहीं है, क्लीन ट्रैक रिकॉर्ड है कि नहीं है, क्वालिटी ऑफ प्लेटफॉर्म सही है कि नहीं है, रिलायबिलिटी है कि नहीं है, इन्वेस्टर सेफ्टी दे रहे हैं कि नहीं रहे हैं, और अगर इसमें रेड फ्लैग्स, अगर ये सात चीजों का आप लोगों ने ध्यान दिया तो आप एक अच्छा ब्रोकर सेलेक्ट कर सकते हैं।
So after considering all these points आपको कौन सा लगता है बेस्ट ब्रोकर है, कमेंट्स में जरूर बताएगा। इस तरह के वीडियो के लिए लाइक और शेयर करना ना भूलें। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.